Hello friends, good evening to all. This is our YouTube channel तैयारी beginners की। तो आपने थंबनेल तो देख ही लिया होगा, ये EVS से संबंधित वीडियो रहेगा। इसमें क्वेश्चंस रहेंगे 50, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा, लाइक एंड कमेंट भी कीजिएगा। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नहीं पहले थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं क्या रहेगा। तो पर्यावरण का अर्थ एवं परिभाषा देखेंगे, meaning and definition of environment. Okay, तो पर्यावरण होता क्या है पहले ये जान लेते हैं। तो पर्यावरण शब्द परि प्लस आवरण दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। ओके, जिसका अर्थ होता है परिवृत्ति या सराउंडिंग। अंग्रेजी भाषा में पर्यावरण के लिए एनवायरनमेंट या शब्द का प्रयोग किया जाता है। एनवायरन का मतलब होता है घेरना, मेंट का अर्थ होता है चारों ओर, ऑल राउंड। इस प्रकार एनवायरनमेंट का शाब्दिक अर्थ क्या होगा, चारों ओर से घेरना। ओके, तो ये तो पर्यावरण हो गया कि होता क्या है। तो नेक्स्ट देख लेते क्या है कि पर्यावरण की कुछ प्रमुख परिभाषाएं होती हैं जो निम्नलिखित होती हैं और ये एग्जाम में पूछी भी जाती हैं। तो एस फिटिंग के अनुसार क्या परिभाषा थी, उन सभी प्रभावकारी दशाओं का कुल योग जिसमें जीव निवास करता है वातावरण कहलाता है। उन सभी प्रभावकारी दशाओं का कुल योग जिसमें जीव निवास करता है वातावरण या पर्यावरण कहलाता है। ये तो एच फिटिंग नामक वैज्ञानिक का तथ्य था। तो अब नेक्स्ट वैज्ञानिक जो थे वो थे सोरोकिन। उन्होंने क्या कहा कि भौगोलिक पर्यावरण उन समस्त दशाओं को इंगित करता है जो मानव के क्रियाकलापों से स्वतंत्र है तथा जिनकी रचना मानव ने ही की है और जो मानव एवं उसके कार्यों से प्रभावित हुए बिना स्वतः ही परिवर्तित होती है। तो उनका कहना क्या था कि जो भौगोलिक पर्यावरण है वो उन सभी दिशाओं को इंगित करता है, मतलब उन सभी दिशाओं को इंटरेक्ट करेगा जो मानव, जो मानव है, जो कोई भी क्रियाकलाप, जो क्रियाकलाप करता है, जो स्वतंत्र होती हैं, जो फ्रीडमली होती हैं तथा उनकी रचना जो होती है वो मानव द्वारा ही किया होती है, जो मतलब मैन मेकिंग जो होती है। फिर उन और जो मानव एवं उसके कार्य से प्रभावित हुए बिना स्वतः परिवर्तित हो जाती है। ओके, तो आई होप आपको समझ में आ गई होंगी डेफिनेशन। अब जो पर्यावरण की विशेषताएं हैं, फीचर्स ऑफ एनवायरनमेंट, वो देख लेते हैं क्या क्या है। ये बहुत अच्छे से याद रखिएगा, कभी अगर एक क्लॉज टाइप में क्वेश्चन आ गया तो आप अच्छे से याद रखना। तो पर्यावरण की निम्नलिखित विशेषताएं देखने को मिलती हैं। फर्स्ट रहेगी पर्यावरण भौतिक और जैविक तत्वों का योग है। पर्यावरण के भौतिक तत्व अपार शक्ति के भंडार हैं जो जैविक तत्वों को सक्रियता, सक्रियता प्रदान करते हैं। थर्ड पॉइंट है पर्यावरण में विशिष्ट भौतिक प्रक्रिया क्रियाशील रहती है, इसी कारण जैव जगत सक्रिय है। फोर्थ पॉइंट है पर्यावरण का प्रभाव सभी प्राणियों पर प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष दोनों रूपों से पड़ता है। फिफ्थ पॉइंट है पर्यावरण जो है प्रति गतिशील होता है। फिफ्थ पॉइंट है पर्यावरण स्वयं पूर्त सेल्फ सपोर्टिंग और स्वनियंत्रित प्रणाली सेल्फ कंट्रोलिंग सिस्टम पर आधारित होता है। पर्यावरण में स्थानीय विविधता मिलती है।
एंड नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो है पर्यावरण में पार्थिव एकता पाई जाती है। नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है पर्यावरण जीवधारियों का आवास क्षेत्र जो होता है, हैबिटेट जो होता है वो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पर्यावरण प्राकृतिक संसाधनों का भंडार है। तो पर्यावरण क्या है? प्राकृतिक संसाधनों का भंडार है। तो आप देख लेते हैं क्वेश्चंस। मानवीय परिप्रेक्ष्य में सामाजिक अध्ययन का अर्थ क्या होता है? तो ए ऑप्शन है समाज का अध्ययन, बी ऑप्शन है परिवार का अध्ययन, सी ऑप्शन है राष्ट्र का अध्ययन, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तब जब सामाजिक अध्ययन हो रहा है तो समाज का ही अध्ययन करेंगे तभी हमें सामाजिक अध्ययन का ज्ञान होगा। तो ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है समाज के सभी सदस्य विचार विमर्श करके अपनी प्रगति की राह चुनते हैं। तो ए ऑप्शन है जनतांत्रिक समाज में, बी ऑप्शन है राजतांत्रिक समाज में, सी ऑप्शन है प्रजातांत्रिक समाज में, डी ऑप्शन है शाही तंत्र समाज में। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा? तो वो होगा प्रजातांत्रिक समाज में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है सामाजिक जीवन को जटिल बना दिया है। ए ऑप्शन है विज्ञान के प्रादुर्भाव ने, बी ऑप्शन है पुस्तकों की अधिकता ने, सी ऑप्शन है घना भाव ने, डी ऑप्शन है राष्ट्रीयता ने। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा विज्ञान के प्रादुर्भाव ने सामाजिक जीवन को जटिल बना दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है समाज का दर्पण कहा गया है। ए ऑप्शन है विज्ञान को, बी ऑप्शन है गणित को, सी ऑप्शन है इतिहास को, डी ऑप्शन है साहित्य को। तो समाज का दर्शन जो कहा गया है वो कहा गया है साहित्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसके ज्ञान के बिना किसी घटना या ऐतिहासिक तत्व का कोई महत्व नहीं होता है? तो किसके ज्ञान के बिना किसी घटना या ऐतिहासिक तथ्य का कोई महत्व नहीं होता? ये ऑप्शन है समय के, बी ऑप्शन है विज्ञान के, डी ऑप्शन सी ऑप्शन है भूगोल के, डी ऑप्शन है नागरिक शास्त्र के। तो जो समय होता है उसके ज्ञान के बिना किसी घटना या ऐतिहासिक तत्व का जो तथ्य होता है उसका कोई भी महत्व नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सामाजिक विज्ञान में सम्मिलित नहीं है। ए ऑप्शन है नागरिक शास्त्र, बी ऑप्शन है इतिहास, सी ऑप्शन है भूगोल, डी ऑप्शन है भौतिकी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा भौतिकी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है देश की समस्याओं के प्रति जागरूकता पैदा की जानी चाहिए। ए ऑप्शन है छात्रों में, बी ऑप्शन है जानवरों में, सी ऑप्शन है छोटे बच्चों में, डी ऑप्शन है वृद्धों में। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा छात्रों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है लोकतंत्र में नागरिकता एक चुनौतीपूर्ण है। ए ऑप्शन है दायित्व, बी ऑप्शन है कार्य, सी ऑप्शन है बोझ, डी ऑप्शन है सभी। तो लोकतंत्र में नागरिकता का सबसे चुनौतीपूर्ण जो है वो होता है दायित्व उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है समाज की प्रगति, अंतर्राष्ट्रीय भाईचारे और सौहार्दता को बढ़ाने में कौन सा विषय योगदान करता है? ए ऑप्शन है विज्ञान, बी ऑप्शन है सामाजिक अध्ययन, सी ऑप्शन है वास्तुशास्त्र, डी ऑप्शन है गणित। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सामाजिक अध्ययन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज में उच्छृंखलता आने पर समाज का पतन हुआ, इसका ज्ञान कौन सा विषय कराता है? ए ऑप्शन है इतिहास, बी ऑप्शन है सांख्यिकी, सी ऑप्शन है नैतिक ज्ञान, डी ऑप्शन है जनतांत्रिक ज्ञान। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा? तो वो ऑप्शन हो जाएगा इतिहास। समाज में उच्छृंखलता आने पर समाज का पतन हुआ, ये जो ज्ञान है कौन सा विषय कराता है? तो ये इतिहास कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी के करिकुलम का पर्याची पर्यायवाची है। तो ए ऑप्शन है पाठ्यक्रम, बी ऑप्शन है संगठन, सी ऑप्शन है उपागम, डी ऑप्शन है सिद्धांत। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा पाठ्यक्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी में करिकुलम शब्द आया है। ए ऑप्शन है फ्रेंच भाषा से, बी ऑप्शन है लैटिन भाषा से, सी ऑप्शन है जर्मन भाषा से, डी ऑप्शन है संस्कृत भाषा से। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक अध्ययन की अवधारणाएं पूरी तरह टिकी हुई हैं। ए ऑप्शन है एकीकृत उपागम पर, बी ऑप्शन है प्राकरणिक उपागम पर, सी ऑप्शन है चक्राकार उपागम पर, डी ऑप्शन है इकाई उपागम पर। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा एकीकृत उपागम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पाठ्यक्रम का आधार नहीं है? ए ऑप्शन है सहसंबंध सहसंबंध, बी ऑप्शन है चक्राकार उपागम, सी ऑप्शन है इकाई उपागम, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा? तो वो हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना पद्धति के लिए आवश्यक बातें हैं। ए ऑप्शन है परिस्थिति उत्पन्न करना, बी ऑप्शन है योजना चुनना, सी ऑप्शन है कार्यक्रम बनाना, डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा परिस्थिति उत्पन्न करना। सिचुएशन क्रिएट करना ही योजना पद्धति के लिए आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगोष्ठी में भाग लेने वाले छात्रों कितने छात्रों का समूह होता है? तो ए ऑप्शन है दो या चार, बी ऑप्शन है छः या आठ, सी ऑप्शन है आठ या दस, डी ऑप्शन है दस या बारह। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा संगोष्ठी में भाग लेने वाले छात्रों का समूह आठ या दस में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयोजक अध्यक्ष वक्तागण व सहभागी की प्रमुख भूमिका होती है। ए ऑप्शन है कार्य गोष्ठी में, बी ऑप्शन है विचार गोष्ठी में, सी ऑप्शन है समूह कार्य में, डी ऑप्शन है वाद विवाद में। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा विचार गोष्ठी में।
संयोजक, अध्यक्ष, वक्तागण व सहभागी की प्रमुख भूमिका किसमें होती है? तो विचार गोष्ठी में, मतलब अपने अपने विचार प्रस्तुत करने में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक निर्माता है। ए ऑप्शन है राष्ट्र का, बी ऑप्शन है परिवार का, सी ऑप्शन है क्लब का, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो अब इस ऑप्शन में तो ये बताने की जरूरत भी नहीं कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, तो वो तो बिल्कुल सही हो जाएगा राष्ट्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपनी शक्तियों तथा योग्यताओं पर विश्वास होना चाहिए। ए ऑप्शन है नेता को, बी ऑप्शन है अध्यापक को, सी ऑप्शन है वैज्ञानिक को, डी ऑप्शन है छात्र को। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा अध्यापक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभुत्ववादी शिक्षण नीतियाँ केंद्रित हैं। ए ऑप्शन है शिक्षक, बी ऑप्शन है छात्र, सी ऑप्शन है शिक्षक और छात्र, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा शिक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्रमुख प्राचीन काल कार्य नीति है? ए ऑप्शन है प्रोजेक्ट, बी ऑप्शन है व्याख्यान, सी ऑप्शन है ट्यूटोरियल, डी ऑप्शन है अन्वेषण। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा? वो हो जाएगा व्याख्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यूह रचना अनुदेशन या शिक्षण की व्यापक विधियाँ हैं, यह किसने कहा है? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? डेविस, बी ऑप्शन है वाउडी, सी ऑप्शन है वाउले, सी और डी ऑप्शन है डीवी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डेविस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना विधि किस दर्शन के सिद्धांतों पर आधारित है? तो ए ऑप्शन है आदर्शवाद, बी ऑप्शन है प्रयोजनवाद, सी ऑप्शन है यथार्थवाद, डी ऑप्शन है प्रकृतिवाद। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा प्रयोजनवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे महत्वपूर्ण शिक्षा उद्देश्य है। ए ऑप्शन है ज्ञानात्मक उद्देश्य, बी ऑप्शन है भावात्मक उद्देश्य, सी ऑप्शन है क्रियात्मक उद्देश्य, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा? वो हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्गीकृत कार्य सूचित क्रियाओं की सूची बनाई थी। तो ए ऑप्शन है बी एस ब्लूम ने, बी ऑप्शन है आर सी ई एम विधि ने, सी ऑप्शन है रॉबर्ट मेगर ने, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन रॉबर्ट मेगर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्बर्ट ने पाठ योजना निर्माण के लिए सोपानों की चर्चा की थी। तो ए ऑप्शन है तैयारी प्रस्तुतिकरण, बी ऑप्शन है तुलना व संबंध, सी ऑप्शन है सामान्यीकरण व प्रयोग, डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? तो वो हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षण विधि में प्रस्तावना समाप्त होने पर किया जाता है। ए ऑप्शन है प्रस्तुतिकरण, बी ऑप्शन है उद्देश्य कथन, सी ऑप्शन है पुनरावृत्ति और डी ऑप्शन है मूल्यांकन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा? उद्देश्य कथन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्य योजना के अनुदेशन, अनुदेशनात्मक उद्देश्य के बाद आता है। ए ऑप्शन है प्रारंभिक व्यवहार, बी ऑप्शन है प्रस्तावना, सी ऑप्शन है अनुदेशात्मक सामग्री, डी ऑप्शन है प्रस्तुतिकरण। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा अनुदेशात्मक सामग्री। पाठ्य योजना के अनुदेशात्मक उद्देश्य के बाद क्या आता है? अनुदेशात्मक सामग्री आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विद्वान ने क्रियात्मक पक्ष के उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने में अधिक रुचि ली? तो ए ऑप्शन है वी एस ब्लूम ने, बी ऑप्शन है रॉबर्ट मेगर ने, सी ऑप्शन है रॉबर्ट मिलर ने, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी ने। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा वी एस ब्लूम ने। वी एस ब्लूम ने क्रियात्मक पक्ष के उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने में अधिक रुचि ली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर सी ई एम उपागम में कितनी मानसिक योग्यताओं का प्रयोग हुआ? ए ऑप्शन है सेवनटीन, बी ऑप्शन है टेन, सी ऑप्शन है ट्वेंटी, डी ऑप्शन है ट्वेंटी वन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आर सी ई एम उपागम में सत्रह मानसिक योग्यताओं का प्रयोग हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विद्वान ने सैन्य अनुदेशन को व्यवहारिक रूप में लिखने का प्रयास किया? ए ऑप्शन है रॉबर्ट मिलन मिलर, बी ऑप्शन है ब्लूम, सी ऑप्शन है एलिन, डी ऑप्शन है आई पी डेविस। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा एलन। एलन ने सैन्य अनुदेशन को व्यवहारिक रूप में लिखने का प्रयास किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विद्वान ने सैन्य अनुदेशन को व्यवहारिक रूप में लिखने का प्रयास किया? तो ये एलन ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्य योजना में आविर्भाव मनोविज्ञान के किस सिद्धांत पर माना जाता है? तो ए ऑप्शन है व्यवहार सिद्धांत, बी ऑप्शन है मनोविश्लेषण सिद्धांत, सी ऑप्शन है गेस्टाल्ट सिद्धांत, डी ऑप्शन है संरचनात्मक सिद्धांत। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा? गेस्टाल्ट सिद्धांत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुनर्बलन कौशल का उपयोग होता है। ए ऑप्शन है शिक्षण अग्रसरण हेतु, बी ऑप्शन है प्रोत्साहन हेतु, सी ऑप्शन है अधिगम को रुचिकर करने हेतु, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो पुनर्बलन कौशल जो होता है, पुनर्बलन कौशल जो होता है वो शिक्षण अग्रसरण अग्रसरण हेतु, प्रोत्साहन हेतु, अधिगम को रुचिकर करने हेतु ही उपयोग में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समय और शक्ति की बचत में सहायक है। ए ऑप्शन है टोली शिक्षण, बी ऑप्शन है विद्यालय, सी ऑप्शन है परिवार, डी ऑप्शन है क्लब। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा टोली शिक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी अध्यापकों को व्यावसायिक रूप से आगे बढ़ते रहने की प्रेरणा किस शिक्षण से मिलती है? तो ये ऑप्शन है विज्ञान शिक्षण में, बी ऑप्शन है टोली शिक्षण में, सी ऑप्शन है कक्षा में, डी ऑप्शन है मनोवैज्ञानिक शिक्षण में। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा टोली शिक्षण में सभी अध्यापकों को व्यावसायिक रूप से आगे बढ़ने के लिए प्रेरणा मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तत्कालीन घटनाओं की जानकारी प्राप्त करने के लिए किस क्रिया का प्रयोग किया जा सकता है? ए ऑप्शन है सूचना पट का, बी ऑप्शन है नवीन प्रकरणों व वाद विवाद का, सी ऑप्शन है तत्कालीन घटनाओं से संबंधित चार्ट का, डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी का सभी का। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वेक्षण कितने प्रकार के होते हैं? ए ऑप्शन है एक, बी ऑप्शन है दो, सी ऑप्शन है चार, डी ऑप्शन है छः। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लब या परिषद की स्थापना की पहल की जाती है। ए ऑप्शन है छात्रों द्वारा, बी ऑप्शन है नेताओं द्वारा, सी ऑप्शन है डॉक्टरों द्वारा, डी ऑप्शन है वकीलों द्वारा। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शिक्षण साधन दृश्य साधन नहीं है? ए ऑप्शन है श्याम पट्ट, बी ऑप्शन है रेखा चित्र, सी ऑप्शन है मूक चित्र, डी ऑप्शन है रेडियो। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा रेडियो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शिक्षण साधन श्रव्य साधन नहीं है? ए ऑप्शन है ग्रामोफोन, बी ऑप्शन है टेप रिकॉर्डर, सी ऑप्शन है चित्र विस्तारक, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा? चित्र विस्तारक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रव्य सहायक सामग्री का उपयोग करते हैं। ए ऑप्शन है शुद्ध उच्चारण में, बी ऑप्शन है शुद्ध लेखन में, सी ऑप्शन है शुद्ध पढ़ने में, डी ऑप्शन है इनमें से किसी में नहीं। तो ए बिल्कुल जो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा शुद्ध उच्चारण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूभाग के प्रदर्शन के लिए प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन है मानचित्र, बी ऑप्शन है चार्ट, सी ऑप्शन है ग्लोब, डी ऑप्शन है रेखाकृति। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? तो वो होगा मानचित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्य पुस्तक शिक्षण अभिप्रायों के लिए अभिप्रायों के लिए व्यवस्थित प्रजातीय चिंतन का एक अभिलेख है, यह कथन किसका है? ए ऑप्शन है क्रॉनवेक का, बी ऑप्शन है गुड का, सी ऑप्शन है हैरो कलकट का, डी ऑप्शन है हाल क्वेस्ट का। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? तो हैरी कलकट ने कहा कि पाठ्य पुस्तक शिक्षण अभिप्रायों के लिए व्यवस्थित प्रजातीय चिंतन का एक अभिलेख है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच बिंदु मापनी पाठ्य पुस्तक की विशेषता है। ए ऑप्शन अति उत्तम, उत्तम, बी ऑप्शन है सामान्य, सी ऑप्शन है निकृष्ट, अति निकृष्ट, डी ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो पांच बिंदु मापनी जो पाठ्य पुस्तक होती है उसके ये सभी विशेषताएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से तीन बिंदु मापनी पाठ्य पुस्तक की विशेषता है। तो ए ऑप्शन अति निकृष्ट, डी ऑप्शन है औसत, सी ऑप्शन निकृष्टतम, डी ऑप्शन है अति उत्तम। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा औसत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान, अनुभवों, भावनाओं, प्रवृत्तियों तथा मूल्यों के संचय का साधन है। ए ऑप्शन है विषय प्रवेश, बी ऑप्शन है उपसंहार, सी ऑप्शन है पाठ्य पुस्तक, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा पाठ्य पुस्तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूक्ष्म शिक्षण प्रक्रिया किस अवस्था में संपन्न होती है? ए ऑप्शन है सूक्ष्म शिक्षण पूर्वावस्था, बी ऑप्शन है कौशल अर्जन व्यवस्था, सी ऑप्शन है कौशल उपयोग अवस्था, डी ऑप्शन है ये सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या होगा? तो वो होगा ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए अनुभवों को ग्रहण करने में सहायता करते हैं। ए ऑप्शन है तारतम्य, बी ऑप्शन है शाब्दिक व्यवहार की सार्थकता, सी ऑप्शन है पूर्व अनुभव, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? तो वो होगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल्यांकन के उपकरण हैं। तो ए ऑप्शन है परीक्षण, बी ऑप्शन है स्वयं आलेख, सी ऑप्शन है निरीक्षणात्मक व प्रक्षेपी, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो भी होगा आपका डी ऑप्शन, उपरोक्त सभी। मूल्यांकन के उपकरण में परीक्षण, स्वयं आलेख, निरीक्षणात्मक व प्रक्षेपी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तम परीक्षा के मुख्य गुण हैं। ए ऑप्शन है विश्वसनीयता, बी ऑप्शन है वैधता, सी ऑप्शन है वस्तुनिष्ठता, डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? तो वो होगा उपरोक्त सभी। ठीक है, तो ये था हमारा आज का EVS का बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जल्दी से बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। एंड अपनी क्वेरी और कमेंट जो भी आपके क्वेश्चंस हों जो आपको समझ में नहीं आ रहे हों, आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा, उसका आंसर करने का पूरा प्रयास किया जाएगा। एंड आप हमारे social media account Facebook, Instagram, TikTok, Helo and ShareChat, Twitter, Dailymotion पर फॉलो कर सकें, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ओके, एंड आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ से आपको क्लासेस की पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी जिससे आप अपने नोट्स अरेंज कर सकें। एंड आपको खबरी ऐप पर जाना है, तैयारी beginners की सर्च कीजिएगा और वहाँ फॉलो कर लीजिएगा और वहाँ से ऑडियो रिवीजन करते रहिएगा। ओके, तो आपके काफ़ी बेनिफिट होंगे, वीडियो देखेंगे, ऑडियो रिवीजन करेंगे तो आपके बेनिफिट ही होंगे। ओके, और आपकी तैयारी के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आपको क्या करना है, जल्दी से फॉलो कर लेना है। एंड यहाँ पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है और सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर भी कर देना है। ओके, एंड अपनी कमेंट, क्वेरी सब कुछ करना है। ओके, और घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए एंड अपना ख्याल रखिए, अपने परिवारजनों का ख्याल रखिएगा और निरंतर प्रयास करते रहिएगा जब तक आप सफल नहीं हो जाते। मन में हमेशा जुनून रखिए, हासिल कर लेंगे मुकाम अपना, तभी चैन से बैठेंगे। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए। तो आप सभी को सबसे पहले क्या करना है, वीडियो स्किप करने से पहले सब्सक्राइब कर लेना। Okay, thank you.